नमस्कार, मैं निशा, आप देख रहे हैं big news. आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर। banka जिले के panjwara थाना क्षेत्र के लौड़िया खुर्द पंचायत भवन में मंगलवार की रात अज्ञात चोरों ने ग्रिल का ताला काटकर कई सामानों की चोरी कर ली। यहां से चोरों ने ग्रिल का लॉक काटकर बंद कमरों का ताला काटकर पंचायत भवन में लग रहे वाईफाई सेट, वहां मौजूद विद्युत मोटर एवं ट्रक में मौजूद कागजात एवं सामान चोरी कर लिया। इसी भवन में Barahat अंचल के विशेष सर्वेक्षण एवं बंदोबस्ती शिविर संख्या तीन भी चल रहे हैं, जिसमें क्षेत्र के तीन पंचायत के पच्चीस मौजा के रैयतों से दस्तावेज जमा करने की प्रक्रिया चल रही है। सर्वेक्षण विभाग का भूमापक टेप, कैलकुलेटर, प्रपत्र, भंडार पंजी सहित कई अन्य चीजों पर भी चोरों ने हाथ साफ किया। जानकारी के मुताबिक सुबह सर्वे से जुड़े कर्मियों ने जब मेन गेट खोलकर अंदर प्रवेश किया तो भवन के ग्रिल का ताला कटा हुआ देखा तो वरीय अधिकारियों और स्थानीय पुलिस को जानकारी दी। मौके पर panjwara थाना के जे एस आई मनोज कुमार सिंह, पंचायत के मुखिया प्रतिनिधि कुंदन सिंह ने पहुंचकर चोरों की घटना की जानकारी ली। घटना को लेकर Barahat के विशेष सर्वेक्षण सह बंदोबस्ती पदाधिकारी अंकिता कुमारी ने panjwara थाना में आवेदन देकर अज्ञात चोरों के विरुद्ध आवेदन दिया है। banka के जिला खनन पदाधिकारी महेश्वर पासवान ने बुधवार की देर रात panjwara गोड्डा मुख्य मार्ग पर ओवरलोडिंग ट्रक के खिलाफ सघन जांच अभियान चलाया और इस दौरान अधिकारियों ने झारखंड से आने वाली कई ओवरलोड ट्रक को panjwara Barahat और panjwara Dhoraiya सड़क जब्त कर लिया गया। इस कार्रवाई में panjwara Dhoraiya सड़क से बारह ओवरलोडेड गिट्टी लदे ट्रकों के साथ ही panjwara Barahat सड़क से लोड़िया गांव के पास से तीन ट्रक को जब्त किया गया और जब्त ट्रकों को कार्रवाई के लिए panjwara थाना पुलिस को सौंप दिया गया। banka जिले के amarpur थाना परिसर में सी ओ स्वाति कृष्णा एवं थानाध्यक्ष अरविंद कुमार राय की अध्यक्षता में सरस्वती पूजा को लेकर शांति समिति की बैठक का आयोजन किया गया। बैठक में मुख्य रूप से B D O Rakesh Kumar, police inspector वकील प्रसाद यादव, उप प्रमुख सुजाता बैद उपस्थित थे। बैठक में उपस्थित पूजा समिति के सदस्यों को संबोधित करते हुए बी डी ओ ने कहा कि प्रतिमा स्थापित करने को लेकर कोई लाइसेंस निर्गत नहीं किया जाएगा। साथ ही प्रतिमा हर हाल में सत्रह फरवरी को संध्या पाँच बजे तक विसर्जित कर लेना होगा। प्रतिमा विसर्जन के दौरान डी जे बजाने पर पूर्ण प्रतिबंध लगाया गया है। पूजा के दौरान पंडाल नहीं लगेगी। पूजा समिति के सदस्यों को पूजा स्थल पर मास्क व सैनिटाइज की व्यवस्था करना होगा। बी डी ओ ने बताया कि नियम का उल्लंघन करने वाले पूजा समितियों पर एपिडेमिक एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर कार्रवाई की जाएगी। बैठक में विशनपुर पंचायत के मुखिया सूर्यदेव सिंह, मुकदमा पंचायत के मुखिया नकुल प्रसाद सिंह, समाजसेवी ओम प्रकाश सिंह, मोहम्मद असकर अली, मोहम्मद बबलू, भानु चौबे, जदयू नेता पंकज दास, विमल कुमार सिंह, विदुर सिंह, अभिमन्यु सिंह, गणेश लाल दास, सुरेंद्र शर्मा, सौमित्र चटर्जी समेत सैकड़ों की संख्या में समाजसेवी एवं पूजा समिति के सदस्य उपस्थित थे।
अवैध ढंग से शराब निर्माण को लेकर katoriya के राधानगर निवासियों ने हल्ला बोलते हुए मुख्य सड़क को जाम कर यातायात प्रभावित कर दिया। मामला katoriya थाना के राधानगर के महादलित टोला की है। महिला पुरुष सड़क पर निकलते हुए स्थानीय प्रशासन के विरुद्ध जमकर भड़ास निकाला। लोगों का कहना है कि शिकायत के बावजूद स्थानीय पुलिस कोई कार्रवाई नहीं कर रही है और अवैध ढंग से शराब निर्माण कर दूसरे जगह भेजा जा रहा है। राधानगर के हदगढ़ निवासियों ने बताया कि शराब निर्माण की शिकायत के बावजूद स्थानीय पुलिस निष्क्रिय बनी रहती है और धंधा धड़ल्ले से जारी है। banka जिले के Chandan में बिना चिकित्सक और प्रशिक्षित ए एन एम की मौजूदगी में निजी क्लिनिकों में मरीजों का ऑपरेशन कर उनकी जिंदगी के साथ खिलवाड़ करने का खेल जारी है। ताज़ा मामला कोरिया पंचायत के हेड Chandan गांव का है। यहां पर फर्जी क्लिनिक में एक मां और बच्चे की मौत हो गई। इलाज के दौरान मौत प्रसव के बाद महिला की स्थिति गंभीर होने के बाद क्लिनिक संचालक ने आनन फानन में महिला को देवघर स्थित लक्ष्मी नारायण हॉस्पिटल नामक निजी नर्सिंग होम रेफर कर दिया, जहां इलाज के दौरान देर रात उसकी मौत हो गई। निजी नर्सिंग होम संचालक ने मृतक महिला के शव को परिजनों को सौंप दिया और वापस घर भेज दिया। साई क्लिनिक के संचालक प्रदीप कुमार ने महिला की हालत बिगड़ने पर उसे देवघर रेफर कर दिया। इससे पूर्व भी इसे फर्जी नर्सिंग होम में कई मौत हो चुकी है। इस फर्जी नर्सिंग होम को एक दवा दुकान की आड़ में चलाया जाता है। जानकारी के अनुसार हेड Chandan गांव निवासी नागो दास की पत्नी पच्चीस वर्षीय अनीता देवी को प्रसव पीड़ा होने पर परिजनों ने सोमवार की रात तकरीबन दो बजे Chandan स्थित साई क्लिनिक में भर्ती कराया, जहां बिना चिकित्सक और प्रशिक्षित नर्स की मौजूदगी में महिला का ऑपरेशन कर सुबह सात बजे प्रसव कर दिया गया, जिसमें बच्चे की मौत प्रसव के दौरान ही हो गई। banka जिले के amarpur थाना क्षेत्र के मकदुम्मा गांव में शराब माफियों की धरपकड़ के लिए थानाध्यक्ष अरविंद कुमार राय के द्वारा छापेमारी अभियान चलाया गया। छापेमारी के तहत मुकदम्मा गांव में महेश मंडल के घर से सत्रह बोरा महुआ एवं एक बोरी निशादर जब्त किया गया। वहीं पुलिस को देखते ही गृहस्वामी पुलिस को चकमा देकर फरार होने में कामयाब हो गए। थानाध्यक्ष ने बताया कि फरार गृहस्वामी को नामजद करते हुए उत्पाद अधिनियम के तहत प्राथमिकी दर्ज कर कार्रवाई की जा रही है। banka जिले के katoriya थाना क्षेत्र के तिनडोवा गांव में पेड़ काटने के दौरान डाल से दबकर राजमिस्त्री का दोनों पैर टूट गया। जख्मी राधे तांती को ग्रामीणों के सहयोग से रेफरल अस्पताल लाया गया, जहां प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर विनोद कुमार, डॉक्टर कृपा सिंधु व डॉक्टर मुकेश कुमार ने प्राथमिक उपचार के बाद जख्मी राजमिस्त्री को बेहतर इलाज के लिए भागलपुर मायगंज रेफर कर दिया। जख्मी राजमिस्त्री टोना पाथर स्थित अपने ससुराल में रहता है। banka जिले के amarpur थाना क्षेत्र के विभिन्न मंदिरों के पट खुलते ही मां काली पूजा अर्चना करने को लेकर मंदिर परिसर में श्रद्धालुओं की खासी भीड़ उमड़ गई। श्रद्धालु पूरी श्रद्धा से मां काली की पूजा अर्चना कर अपना और अपने परिवारों की खुशहाली की मन्नतें मांगते नजर आ रहे हैं। amarpur बाजार स्थित मां काली मंदिर में अहले सुबह से ही श्रद्धालुगण सोशल डिस्टेंस का पालन करते हुए मां काली की आराधना कर मन्नतें मांगते नजर आ रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ डुमरामा गांव स्थित मां काली मंदिर परिसर में भी पूजा अर्चना करने को लेकर श्रद्धालुओं की खासी भीड़ देखी गई।
बता दें, डुमरामा गांव में बंगाली पद्धति से मां काली की पूजा अर्चना किया जाता है। प्रतिवर्ष डुमरामा में पूजा के अवसर पर विशाल मेला का आयोजन किया जाता है, लेकिन इस बार कोविड उन्नीस को देखते हुए पूजा समिति के द्वारा मेला नहीं लगाने का फैसला लिया गया है। पूजा को लेकर पूरे क्षेत्र में भक्तिमय माहौल देखी जा रही है। अब तक के लिए बस इतना ही, फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।